जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 3 जनवरी 2022 के कुम्भ राशि फल के बारे में। कुम्भ राशि के लोगों के लिए ये दिन कैसा रहेगा, इस दिन ग्रहों की स्थिति कैसी होगी, इस दिन नक्षत्र क्या होंगे, इस दिन योग क्या बनेंगे और उन सभी का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। बस आगे बढ़ने से पहले छोटा सा निवेदन है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो चलिए पहले इस दिन की तिथि के बारे में, नक्षत्र के बारे में जान लेते हैं। ये सोमवार का दिन है, सप्ताह का पहला दिन, शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि है और पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र रहेगा। व्याघात नाम का योग बनेगा। चंद्रमा धनु राशि में है और सूर्य भी धनु राशि में है, शुक्र भी धनु राशि में है। धनु राशि में तीन ग्रह स्थित हैं और तीन ग्रहों की युति त्रिग्रही योग बनाती है। अभिजीत मुहूर्त होगा इस दिन का दोपहर बारह बजकर दो मिनट से बारह बजकर छियालीस मिनट तक। तो ये हो गई ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। आप इसी के आधार पर जानेंगे कि ये जो दिन है ये कुम्भ राशि के लोगों के लिए कैसा रहेगा। तो इस दिन एक तो आप अपनी मानसिक शांति के लिए अपने बहुत से ऐसी तनाव जिन जिन चीजों से आपको था उनको दूर करते हुए दिखाई देंगे। साथ में आज कुछ अच्छी चीजें होंगी, अचानक से पैसा आपके पास आ सकता है और आप उस पैसे से अपने कुछ जरूरी खर्चों को निपटा सकते हैं। जैसे आपको किसी का बिल सबमिट करना था तो ऐसी चीजों को आज आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आज आसपास के लोग आपके दर्द को समझेंगे, आपकी बातों को समझेंगे, आपको अहम समझेंगे, आपकी शोहरत भी बढ़ेगी। और देखिए, आसानी से दूसरे लोग आपके तरफ आज आकर्षित हो सकते हैं, आपकी बातों से बड़े सहमत रह सकते हैं। नौकरी पेशा लोग जुड़े जो लोग हैं, छोटी मोटी परेशानियां उनको हो सकती हैं, लेकिन स्थितियां फिर भी कंट्रोल में रहेंगी। कई बार ऐसा होता है ना चाहते हुए भी आप ऐसी गलती कर बैठते हैं जो नहीं करना चाहते थे, उसकी वजह से आपको अपने किसी सीनियर से डांट भी खानी पड़ सकती है, तो उसके लिए भी तैयार रहना है। लेकिन ओवरऑल देखें तो स्थिति अच्छी रहेंगी। कारोबार के लिए भी दिन सामान्य बना रहेगा। रिश्तेदारों के साथ अच्छा समय बीतेगा। किसी ऐसी जगह पर आप जा सकते हैं जहां आपको काफी शांति मिलेगी और सभी के साथ अच्छा टाइम भी स्पेंड करेंगे। अगर शादीशुदा जिंदगी के नजरिए से देखा जाए तो दिन काफी अच्छा रहेगा, काफी अनुकूल रहेगा। धन संपत्ति के मामले में जबरदस्त दिन आज का हम कह सकते हैं। उपाय की बात करें तो उपाय के तौर पर देखिए, आप अगर आपके घर में फूल के पौधे हैं तो आप उनको पनपने में उनकी मदद करें। सूखे हैं तो पानी दें, उनकी केयर कर सकते हैं आप। और अगर आपके पास एक्वेरियम है तो वहां आप मछलियों की सेवा कर सकते हैं, मछलियों को खाना देना, टैंक साफ करना, इस तरह के कार्य कर सकते हैं। इससे आपके फैमिली में खुशियां रहेंगी और साथ ही आपके लिए स्थितियां अच्छी रहेंगी। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।